नमस्कार दोस्तों, market की बात करते हैं, शेयर बाजार की बात करेंगे, WIPRO limited की बात करते हैं दोस्तों। WIPRO का जो STOCK PRICE है 450 में है। 18 दिसंबर 2023 को 15% का रिटर्न दिया है पिछले एक साल में दोस्तों। एक तेज़ी बनी है पिछले एक डेढ़ महीने के अंदर ही, इसमें एक तेज़ी बनी है दोस्तों। और देखिए ये Stock नवंबर के महीने में 380 के आसपास था और अब बढ़कर 450 तक पहुंच गया है। तो आपने निवेश किया है, इन्वेस्टमेंट किया है, तो आगे शेयर प्राइस कैसा रहेगा इस पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। और आगे आने वाले दिनों में नतीजे भी आने वाले हैं WIPRO के, तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की बात करेंगे निवेश के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए। WIPRO limited की बात करते हैं दोस्तों। काफ़ी समय के बाद ये 450 के आसपास पहुंचा है STOCK PRICE. इससे पहले सितंबर के महीने में 440 तक आया था, उसके बाद करेक्शन हुआ, 380 के आसपास आ गया था दोस्तों। तो जो हाई है इसका चार सौ तिरपन रुपया पचास पैसे का है, आज ही इसने हाई बना लिया, साल का जो हाई है। तो Stock में एक अप ट्रेंड बना हुआ है। शेयर प्राइस के अनुसार एनालिसिस करेंगे, टेक्निकल चार्ट के अनुसार आ, इसके नतीजे आने वाले हैं। अब तीसरी तिमाही के नतीजे आने वाले हैं, साथ में डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट हो सकता है। WIPRO limited की बात करना है, आईटी सेक्टर की अब बड़ी कंपनी है और आईटी सेक्टर में एक तरह से तेज़ी भी बनी है। आप टीसीएस देख लीजिए, इन्फोसिस, एचसीएल टेक और WIPRO limited और और भी जो आईटी सेक्टर की कंपनियां हैं उनमें एक तरह से तेज़ी देखने को मिल रही है और बाज़ार भी एक तरह से ऊपर की तरफ है दोस्तों। तो टेक्निकल चार्ट के अनुसार बात करते हैं और इसके फाइनेंशियल नंबर की बात करें तो तीसरी तिमाही के नंबर्स आने वाले हैं और WIPRO का जो सालाना रेवेन्यू रहता है Q three F Y twenty four के नंबर्स आएंगे। लास्ट क्वार्टर में जो रेवेन्यू था तेईस हज़ार दो सौ छप्पन करोड़ का था और कंपनी का जो प्रॉफिट था दो हज़ार छः सौ सड़सठ करोड़ का था। थोड़ा बहुत कम हुआ था प्रॉफिट, लेकिन कंपनी को प्रॉफिट था। तो तीसरी तिमाही में देखना पड़ेगा कि कितनी ग्रोथ रहती है। और सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि कंपनी की तरफ से क्या बयान आते हैं, आगे किस तरह की ग्रोथ रहती है। फंडामेंटली बात करते हैं तो प्रॉफिटेबल कंपनी है। इसका जो market कैप है दो लाख तैंतीस हज़ार दो सौ ग्यारह करोड़ का है। फेस वैल्यू टू रुपीज़ का है, बुक वैल्यू पर शेयर है एक सौ बत्तीस का दोस्तों। STOCK PRICE देखिए अभी फोर फिफ्टी में ही है और इसका जो अर्निंग पर शेयर है ट्वेंटी टू का है, आर ओ ई है सिक्सटीन का, डिविडेंड यील्ड है जीरो पॉइंट टू फोर परसेंट का। तो इस क्वार्टर में डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट हो सकता है, थोड़ा बहुत कम हो तो डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट हो सकता है और भी अनाउंसमेंट हो सकते हैं। तो इसका जो बुक वैल्यू है एक सौ बत्तीस का है दोस्तों और STOCK PRICE फोर फिफ्टी में है। तो इम्पोर्टेंट ये है कि इसके तीसरी तिमाही के नंबर्स किस प्रकार के रहते हैं, कितनी ग्रोथ रहती है और क्या बयान आते हैं कंपनी की तरफ से, वो इम्पोर्टेंट रहेगा। जैसे कि Stock में एक तेज़ी भी देखने को मिल रही है, फोर फिफ्टी में पहुंच गया है। तो एक नज़र शेयर प्राइस के अनुसार बात करते हैं, टेक्निकल चार्ट के अनुसार बात करते हैं। WIPRO का ये टेक्निकल चार्ट लगा हुआ है, डेली कैंडल्स हैं ये, और Stock में एक तेज़ी बनी है। नवंबर के महीने में ये थ्री सेवेंटी सिक्स में था, दस ग्यारह दो हज़ार तेईस को दोस्तों। एक डेढ़ महीने में देखिए Stock जिन्होंने लिया है मीन्स थ्री सेवेंटी, थ्री एट्टी, तो Stock में एक अप ट्रेंड बना है दोस्तों और 450 तक पहुंच गया। आगे की बात करते हैं, इससे पहले भी फोर, फोर फोर्टी के आसपास तक गया था Stock, तो सपोर्ट जो रहेगा इसका अब फोर थर्टी नाइन, फोर फोर्टी का रहेगा दोस्तों। 450 में है ये, और जिन्होंने पिछले एक डेढ़ महीने के अंदर लिया है तो उनको अच्छा खासा रिटर्न मिल रहा है, दस से बारह परसेंट का रिटर्न है पिछले एक महीने में। तो आगे की बात करते हैं, देखिए ये 450 का जो प्राइस था इसका काफ़ी समय हो गया, पिछले साल था ये 450 का जो प्राइस था दोस्तों ग्यारह आठ दो हज़ार बाईस को, और इसके बाद जो ऊपर का हडल हो सकता है इसका 460 और 462 का हो सकता है दोस्तों। तो 460 के ऊपर ये Stock टिक जाता है तो नेक्स्ट जो लेवल होगा इसका 480 और 489 तक, 450 तक Stock पहुंच गया है। टेक्निकली अप ट्रेंड है, बुलिश मोड बना हुआ है, और सपोर्ट जो रहेगा इस वक्त का जो सपोर्ट रहेगा 440, 439 का रहेगा, और ऊपर की तरफ 460 के ऊपर ये टिक जाता है तो एक तेज़ी बन सकती है इसमें, और यह ऊपर की तरफ 472 से 480 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है दोस्तों। तो जिन निवेशकों के पास WIPRO है, एक प्रॉफिट वाला स्टॉप लॉस होना चाहिए, और जिन्होंने गिरावट में लिया है, पिछले साल से लिया है, यानी जिन्होंने 400 के ऊपर लिया होगा कि Stock बढ़ेगा, बट काफ़ी समय के बाद दोस्तों ये बढ़ रहा है। देखिए ये काफ़ी समय नीचे की तरफ ही रहा, थोड़ा बहुत जंप आता था, और जो एक रेंज बनी थी इसकी थ्री सिक्सटी फोर ट्वेंटी के बीच ये घूम रहा था। तो सितंबर के महीने में भी तेज़ी बनी थी, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। बट अभी जो ये तेज़ी बनी है दोस्तों, जिस तरह से देखिए ग्रीन कैंडल बने हैं ये, तो हमारे अनुसार Stock आने वाले दिनों में 470 से 490 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है, और 470 के ऊपर टिक जाता है तो Stock हमें 500 से 530 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। थोड़ा बहुत समय लग सकता है दोस्तों। देखिए होता क्या है कि जब Stock तेज़ होता है तो बहुत सारे निवेशक जो कम समय के लिए ट्रेड लेते हैं तो वो एक तरह से प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, मुनाफा वसूली करते हैं। अब जैसे कि 450, 440 का जिन्होंने टारगेट रखा होगा, और आरएसआई देखिए अब ऊपर की तरफ पहुंच गया है, 78 में पहुंच गया है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स 78 में पहुंच गया, यानी मीन्स ओवरबॉट की स्थिति बनी है। अब यहाँ पर बहुत सारे निवेशक जो चार्ट पैटर्न के अनुसार देखते हैं थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। तो 460 का बड़ा हडल है, 460 के ऊपर Stock टिक जाता है तो एक अच्छी खासी इसमें तेज़ी देखने को मिल सकती है दोस्तों। WIPRO limited में क्या करना चाहिए दोस्तों? देखिए Stock में एक तेज़ी बनी है, अप ट्रेंड बना हुआ है Stock में, और 450 तक पहुंचा है। जिन निवेशकों के पास कम समय है, जिनके पास टाइम नहीं है, तो एक प्रॉफिट वाला स्टॉप लॉस लगा के रखना चाहिए। और जिन्होंने एक साल पहले खरीदा है तो होल्ड करें, अभी तेज़ी बनी है, आने वाले दिनों में नतीजे आएंगे तो अच्छे नतीजे होंगे तो Stock और तेज़ होता हुआ दिखाई दे सकता है। जब Stock ऊपर की तरफ हो तब डिसीजन लेना चाहिए कि हमको क्या करना है। इस तरह के अपडेट के लिए, शेयर बाज़ार की जानकारी के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो आपके मतलब का है तो लाइक का बटन दबाएं, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन दबाएं। धन्यवाद।